प्रेम शुक्ला जी, मैं आपके पास आ रहा हूं और आपदा में अवसर प्रधानमंत्री मोदी ने कहा
के लिए मैं शुक्र कर रहा हूं आप, मैं धन्यवाद कह रहा हूं आपका और प्रेम जी का भी कि उन्होंने पूरा सुना।
जी।
था, लेकिन मौजूदा वक्त में ऐसा लग रहा है कि अभद्रता में भी अवसर दिखाई पड़ रहा है।
जी। जी।
आज कांग्रेस पार्टी के नेता हैं पवन खेड़ा जी, वो कह रहे थे कि बीजेपी वाले बड़े छुई मुई हो गए हैं। जब वो कहते हैं 50 करोड़ की गर्लफ्रेंड, कांग्रेस की विधवा, इटली, तब बातें नहीं होती हैं, लेकिन जैसे ही उनके नेताओं के खिलाफ बयान आता है आप लोग उसको भुनाने लग जाते हैं, सारे मुद्दों को गायब कर देते हैं, चाहे मोरबी का मुद्दा हो या वहां की सड़कों का
जी। जी।
वो नहीं करते, बीजेपी नहीं करती, मीडिया करता है।
मुद्दा हो, शराब का मुद्दा हो या जो बातें यहां कांग्रेस के प्रवक्ता कह रहे थे, ये मुद्दे आप हाईलाइट कर देते हैं और इन मुद्दों को आपने पहले भी हाईलाइट करके सरकारें बनाई हैं।
देखिए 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 कांग्रेस कांग्रेस के लिए शुभांकर जी, कांग्रेस के लिए इटली गाली हो गई है।
क्या इस पर आपका जवाब है?
जिस देश में उनकी पूर्व राष्ट्रीय अध्यक्षा का जन्म हुआ उस देश का जिक्र कर देना गाली हो गया, लेकिन भस्मासुर गाली नहीं है। और भस्मासुर किसको कह रहे हैं भाई? जिसने गुजरात को उनहत्तर हजार किलोमीटर नहरों का जाल बिछाकर जो गुजरात कांग्रेस के कार्यकाल में बूंद बूंद पानी के लिए तरस रहा था, उस गुजरात में हर घर में नल से जल पहुंचाने का कार्य क्या भस्मासुर कर सकता है? दस हजार जो है करोड़ रुपए सिर्फ जो है कांग्रेस के कार्यकाल में गुजरात का कुल बजट था, उसको दो लाख पचास हजार करोड़ तक क्या भस्मासुर पहुंचा सकता है? गुजरात की कुल जीएसडीपी निन्यानवे हजार करोड़ की थी, उसको जो है पंद्रह लाख करोड़ रुपए तक पहुंचाना क्या भस्मासुर ये कार्य कर सकता है? सात घंटे सिर्फ बिजली गुजरात के गांव में और शहरों में आती थी, वहां चौबीस घंटे बिजली क्या भस्मासुर पहुंचा सकता है? गुजरात के गांवों को सौर ऊर्जा के माध्यम से बिजली खरीदने वाला नहीं, बिजली बेचने वाला क्या ये भस्मासुर कर सकता है? गुजरात में defence university, Gati Shakti university, children's university, इस तरह के तमाम जो है नए नवाचार करने वाली योजनाएं क्या कोई भस्मासुर कर सकता है? ऐसी बातें कर रहे हैं हम तो, हम तो विकास की बातें कर रहे हैं। गुजरात की जनता के पास हम विकास की गाथा ही लेकर जा रहे हैं, लेकिन ये सतत गालियां दिए जा रहे हैं।
नहीं प्रेम शुक्ला जी, अगर अगर जो बातें आप कह रहे हैं और इन पर 27 साल से आप सरकार बनाए बैठे हैं, तो फिर इमोशनल कार्ड खेलकर जनता के बीच में यह कहकर के देखिए गुजरात की अस्मिता का अपमान है, गुजरात के लोगों का अपमान है, इस तरह की बातें इमोशनल कार्ड के जरिए क्यों खेली जाती है?
जी। जी। नहीं, लेकिन गालियां आप, आप मुझे बताइए ना अभी। नहीं नहीं, गालियां, गालियों, अगर, अगर कोई सतत गालियां दे तो उन गालियों का हम जिक्र भी ना करें, वो हमें गालियां दे और हम उन गालियों को जनता के सामने ले भी नहीं जाएं कि हमको गालियां दे रहे हैं, गुजरात को गालियां दे रहे हैं।
सर सद्दाम, राहुल गांधी को, राहुल गांधी की दाढ़ी सद्दाम हुसैन की तरह लगती है, ये तो आपके नेता ने भी कहा था, हिमंत बिस्व शर्मा साहब ने, अगर मैं गलत नहीं हूं, और इसी चुनाव में कहा था।
गुजरात की जनता को बूंद बूंद पानी ना मिले इसके लिए कांग्रेस। और सद्दाम हुसैन गाली हो गया? आप मुझे बताइए जो नहीं नहीं शुभांकर नहीं शुभांकर जी, शुभांकर जी नहीं नहीं नहीं, उत्तर सुन लीजिए।
और सद्दाम हुसैन को किस संदर्भ में कहा था? जी। जी सर।
सद्दाम हुसैन जिनके उन्नीस सौ इक्यानवे के चुनाव में राजीव गांधी के साथ पोस्टर लगाए गए थे, वो सद्दाम हुसैन गाली हो गया?
जो इरा जिस जिस सद्दाम हुसैन की मित्रता पर कांग्रेस फिदा हो जा रही थी, वो सद्दाम हुसैन गाली हो गया और भस्मासुर श्रृंगार हो गया,
मुझे बोलने दीजिएगा।
ठीक है।
रावण श्रृंगार हो गया, नीच श्रृंगार हो गया, गंगू तेली श्रृंगार हो गया।
ठीक है।
ये नई बात कहां से ले आए भाई?
ठीक है, आपको लग रहा है कि वो कटाक्ष उस तरीके से नहीं था जिस तरह से जा रहा है।
सद्दाम हुसैन गाली हो गए, बताए ना कि
ठीक है,
थोड़ा सा
सद्दाम हुसैन गाली है क्या इनके
गुरुदेव जी,
थोड़ा सा जवाब
लिए?
मेरे पास
थोड़ा सा जवाब इसका
राजीव गांधी का एक गाली जो जो गाली का पर्यायवाची था उसके साथ करते।
दो मेहमान और हैं, इसलिए मैं आपको तीस सेकंड दूँगा क्योंकि आप पर आरोप लगाए गए हैं।
और जिन जिन ओलकर आयोग की रिपोर्ट, मुझे मेरी बात पूरी करने देंगे, मुझे मुझे मेरी बात
तीस सेकंड में आप अपनी जवाब बात पूरी रख सकते हैं, उसके बाद दो मेहमान मेरे साथ और हैं।
देखो बीजेपी को।
पूरी करने का अवसर देंगे शुभांकर जी, मुझे मेरी बात पूरा करने का अवसर दें शुभांकर जी, मुझे मेरी बात पूरा करने का अवसर दें।
अच्छा ठीक है, प्रेम शुक्ला जी बात पूरी कर लीजिए आप पहले। जी जी,
जिन सद्दाम हुसैन से ओलकर समिति की रिपोर्ट बाकायदा बताती है, नहीं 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 सुनी थी साहब, उनसे दो बार पूछा प्रश्न और दो बार उनको लगातार पांच मिनटों का अवसर दिया, मेरा भी दो मिनट भी नहीं पूरा हुआ है, आप घुमा कर देख लीजिए।
आपकी बात लगभग पूरी सुन ली थी सर हमने। जी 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 जी।
और जिन सद्दाम हुसैन की ओलकर आयोग की रिपोर्ट बताती है, कुंवर नटवर सिंह, जिन्होंने श्रीमती सोनिया गांधी को विदेश नीति की पाठ पाठ पढ़ाए, उन्होंने तेल के बदले अनाज वाली योजना में जिस जिन सद्दाम हुसैन से लाभ अर्जित किया कांग्रेस पार्टी ने, वो सद्दाम गाली हो गए क्या साहब?